हम आपको ये उत्तर दाइत्व देते हैं कि आप सत्ते का पता लगाईए है नार आये, नार आये माते, जैसी आपकी आग्या माते हमें लगता है वज्रमुष्टी को देवलोक में प्रवेश देवी पॉलमी ने दिलवाया है अभी तक ये सुट तो नहीं हुआ है परन्तो देवी पॉलमी ऐसा कर सकती है वो देवरा जिंद्र की पत्नी होने का लाब उठाती है किन्तु सरवदा साक्षे के अभाब में बच जाती है किन्तु इस बार हमें किसी भी प्रकार का साक्षे प्राप्त करना ही होगा क्यूंकि देव हो असुर हो या मनुश्य सभी को उनके कर्मों का परिनाम अवश्य भूगतना पड़ता है इस प्रकार का अनुचित व्यवार दूसरों को पीडा देता है जिसे रोकना अत्यांत अवश्यक है हम में से कोई भी इस अनुचित व्यवार को सुईकार नहीं कर सकता इस प्रकार का कारे मनुश्य जाती के लिए घातक है विशानूं का प्रयोग धर्ती लोग पर वर्जित है ऐसा अनैतिक कारे कर मनुश्य को व्याधी देने का अधिकार किसी के पास नहीं पूरा एपिसोड देखे जी फाइपर चितना अजीब है लोगा जब हमारे अपनों ने हमारा साथ छोड़ दिया तो आपने अम्मा को हमारी जीवन में भेश दिया आखे रिष्टा क्या हमारा उनके सब प्रवे प्रवे कितना ख्याल रख रहे है हमारा ऐसे प्यार करती है जैसे हम अनकी बेटी हो कियारी अम्मा एरकुलेस पॉल की तरह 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 क्यारीस अम्मा के लिए प्यारेसे तोर। प्रवे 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 अम्मा को देंगे संतोषी कौनसा विचार आ गया हमें भी तो बताओ प्रवे प्रवे अम्माँ अगे याव अम्माँ अरे अप्रो कितना डूंड़ाए अरे बिटिया बताओ तो क्या विचार आया। कि आपको दानिवाद कहने का विचारा है आप कितना ख्याल रख रही है हमारा कि अध्यार दे रही है हमारी मां होती ना तो शहत वह ऐसे मारा ख्याल रहती है हम भी आपको कुछ देना चाहरे थे लेकिन मैं हमारे पस देने को है क्या पर आमने आपके लिए कुछ बनाया है बस यह फूला आपके लिए यह बिल्कुल तुम्हारी तरह सुन्दर है हमारा अशिरवाद हमेशा तुम्हारे साथ है तुम हमेशा इन पुश्पो की तरह लहकती रहना अच्छा सुनो हमें तुम्हारे घाव पर लेप लगाना है अगर हमने सही समय पर सावधानी नहीं बढ़ती तो यह रोग तुम्हारे शरीर के अन्य भागों को भी नुकसान पहुंचा सकता है क्या करें कुछ समझ में ने आरा इज जी क्या करें आप क्या बताएं बिद्ध्य जी कुछ समझ में नियारा क्या करें आज के हैं बताईए तो दिखिए संतोशी के लिए पैसों की सखते रूरत है अबर उसका समय पर इलाज नहीं हुआ तो उसका रोग बढ़ सकता है गर में तो हमारी बात के शुंता नहीं और देहरे से बात करना फिजूल है देहरे तो आप परिशान होना बंद करिये यह तो आपका बलड पैशर उपर हो जाएगा आप एकाम क्यों नहीं करते हैं हमने तो देहरे के शादी के लिए एफटी करवाई थी ना हम उसे तुड़ाया लेते हैं यह सही होगा एक बात बताईए हमें विज्जा जी यह आपके अंदर भी सद्दूसी के लिए उतना ही प्यार है जितना हमारे दिल में अगर वजन करने जाए तो हमारा प्यार उसके लिए आप से सौ दो सौ ग्राम सादा ही होगा वाह यह तो बहुत यची बात है देवी लक्ष्पी भक्तों को तो अपने आराद की सेवा करते सदैव देखा है परन्तु किसी आराद को अपने भक्त की सेवा करते देखना एक अनोका ही दृष्ष्य है यह आपने कभी ऐसा दृष्ष्य देखा है देखा तो नहीं था किन्तु एक भक्त की भक्ती ने देखने का अफसर दे दिया संतोशी की नीस्वार्थ भक्ती ने देवी संतोशी को विवश कर दिया यही अंतर है संतोशी और बाकी लोगों की भक्ती ने देवी संतोशी और संतोशी का संबंध इसी माँ बेटी के संबंध से कम नहीं हमने अपनी कुछ शक्तियों को रुपांतरित कर इस जल में समाहित किया है आशा है ये जल तुम्हारी सहायता करेगा लो इससे पी लो प्रणाम दीवी पॉल में जब एक माता अपने भक्त पर इस प्रकार का स्निय करती है तो वो दृष अपने आप में ही रंबनिय हो जाता है ना रायन ना रायन देवी पॉल में देख रही है नाम किस प्रकार संतोशी का अस्वस्त होना भी उसी के लिए लाबदायक सिद हो रहा है इसी बहाने उसे मा की ममता मा का प्यार मा का आलिंगन तो मिल्ला है जिसके लिए वो सदय वातूर रहती है ना रायन ना रायन देख भी रहे है और समझ भी रहे है देवर्शी किन्तो संभवत आपको यह स्मर्ण नहीं कि ये देव लोग के सम्मिधान के विरुध देवताव को मनुष्य से इतनी निकटा रखना वर्जित है देवी संतोशी ने देव लोग के नियमों को भंग किया ना रायन ना रायन परंतु देवी पॉल्मी भक्त है तो ही भगवान है और ये सत्य समस्त संसार को ग्यात है और इसलिए प्रम्म देव ने देवी देवताओं की नियुक्ती की है ताकि वे अपने भक्तों को उचित जिवन जिना सिखा सके उनके द्वारा देम के बीज वोए उन्हें स्वयम प्रेम करें ताकि उन्हें सदेव इस बात की अनुबती रहे कि समस्त संसार में वे अकेले नहीं है उनका ईश्वर सदेव उनके साथ है ना रायन ना रायन संतों चिवा प्रिपा करिये अंपने प्रिपा करिये माँ तर्णाम देवियों माते आपकी भक्त संतोशी अत्यंत पीडा में क्या आपको घ्यात हुआ माते तुन्हें कौंसा रोक हुआ है ना रायन ना रायन देवरिशि रोक तो अवश्य ही विशानू के प्रभाव से हुआ है परन्तु सबसे बड़ी दुविदा ये है कि हमें इस व्याधी का उपाए ग्यात नहीं हो रहा हम अत्यंत व्याकुल है देवियों इसलिए आप सब भी इस समस्या के निधान के बारे में विचार कीजिए हमें लगता है देवी पॉलमी ही इस समस्या का समाधान बता सकती है देवरिशी आपने देवी पॉलमी से संपर्थ किया नार आये, नार आये, हाँ मातिक, हमने उनसे संपर्थ किया, परंतु वह ये स्विकार करने को तैयारी नहीं है, ये खृत्य उन्होंने किया है देवरिशी, इस समय हम देवी पॉलमी को किसी भी बात के लिए विवश नहीं कर सकते किन्तु उनसे बिंती तो कर सकते हैं, कि इस रोग से मुक्ती पाने का उप्चार बताएं नार आये, नार आये, शमा चाहते हैं लग्ति मातिक, किन्तु देवी पॉलमी हमारी कोई सायता नहीं करेंगी ये तु स्वयम चाहती है, कि संतोशी माता के भक्त को कश्ठो पीड़ा हो, नार आये, नार आये वो चाहती है, किन्तु हम ऐसा कदापी नहीं होने देंगे देवरशी, आप तो तीनों लोकों में ब्रमन करते हैं आपकी किसी से तो भेट हुई होगी, जो इस दुविधा में हमारी सायता कर सके हम हवशी पता करेंगे माते मा भी आपकी विया से बात हुई हमने उसे फोन किया था, लेकिन उसने फोन नहीं उठाए और तुम तो जानते हो, हम बार बार किसी को फोन नहीं करते कि प्यार करना अच्छा है लेकिन प्यार की इतनी पुजा मत करो कि दिन रात उसके सामने चुपना पड़े मा भी आपकी बात सही है और मुझे पूरा यकीन है कि रिया को मिस अंडिस्टाइंडिंग हुई है आप एक बाद करांती मा से बात क्यों नी करती हैं क्रांती मा के पास तो हर प्रॉब्स में सिलीशन होता है बेगा हम तुमारे लिए ये भी कर लेते हैं लेकिन तुम तो जानते हैं कि पिछली बार उसने क्रांती मा के किती इंसल्ट की थी वो तो क्रांती माता को मानती भी नी तो हम क्रांती मा से कैसे बात कर सकते हैं चलो ठीके एक बार हम क्रांती मा से बात कर भी लिए तो क्या तिया क्रांती मा की बात सुनी है क्या उनकी बात मानी है पताओ बुरा मत बानना देहरे हो लेकिन जितना प्यार तुम रिया से करते हो न वो उसका आधा भी नहीं करती वरना बिला सोचे समझे वो यहां चलिया ही होती खेर जाने दो हम रताब को पिसाथ देकर आती है क्या हो अधयागे काफी अपसर लग रहे हैं नहीं बाबी कुछ में रहे हैं कम आँ तो भी चोटी बाबी से भी कुछ बाते शेयर का लेकर हमेशना बड़ी बाबी से बात करते रहते हैं I mean, even I want to help यहां मुची बुरा लग रहा तो मिलेकर अला संतोशी के साथ कैसे मैनेज करते हैं ओफ नूँ, it's so difficult, right? तो मैं तुमारी प्राब्लम समझ सकते हैं पुर यू चर्ण बाबी को प्राबी समझ घृह हैं और में प्रिया कॉल कर लिए पर रिया फोन यूठा रही उन्का टो उनका फोन नीटा रही दिए लू लीज़ मैं थे लिए वोन से बात करें गिरी अ से घु अफ फो बात करें गीर असे ऌट से आपऑ करें जो नगे बाभी क्यों हो जोडिन बाभी हो तसके कहिंट्रीन ही? प्रीज ले लाइग है रिली लाइक है। उप सब्सक्रान के हैं नियुक्रान के से प्राफ है कि अझन थे लिए जो है प्रीज्ट नियुक्रान थे थाया है। हुआ पावजी है हाँ भावजी अरे का है ना वह हमारी आमीर लोग जरह कम ही आते है तो इसलिए वह घबरा गई थी आप खड़ेता है आई अंतर आई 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 कि अदेखे बाद में के अधिया बाकिशत आप काम हम बाद में करेंगे सबसे पहले मपने शंतोशी से मिलना चाहते हैं आप हमें शंतोशी से फिलवा जिए और इसके वालाद मेठ देगे आप एह लो अभी अभी सेशना जी शंतुतिया को लेकि एस्पिताल चले गये है हाँ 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 अब मिले नहीं का आपको रास्ते में अब ऐसा है न भाव जी आप पैसे हमें दे दीजे वह हम गुड़ू के हाथ सेशना तक बौटा देंगे हैं हाँ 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 है पैसे थो मांपको दे देते हैं लेके दोची को बिना मेरे जाने को हमारा मन नहें कर रहा है हम एक काम करते हैं हम उसके लिए इंतजार करते हैं अग्सक्त भी देंगे और उसके चाचा के हाथ पैसे भी दे देंगे अबशी चुटी लेका चाएटा हाह अब आपने महरा बहुत ठार को बहुत सेवा कि अपने हमारे बहुत थेयर रगा है बहुत सेवा किया अपने हमारे लेकिन ऐसे और कब तक पूँए यह दिन अवाम चलते हैं अपता है तुम हमें मान नहीं मानते इसलिए इस तरह जा रही हूँ मा अरे क्या हुआ कहां पूँए तुम कहीं ने बस सोच रहते जिस शब को जिस दुश्टी को बश्च्पन से जीना चाहते थे उसे जीने का हैसास कैसा होता बश्च्पन में ही हमारे माहा में छोड़कर चले गए तब से लिकर आज तक ये शब ये रिष्टा हमारे ले अधोरा सा था लेकिन आज ये शब और रिष्ट है तोनों हमारे लिए पूरे होगे माँ अगर तुम सच मुझ हमें मा समझती तो इस तरह नहीं जाती अब जब तक तुम पूरी तरह ठीक नहीं हो जाती यहां से कहीं नहीं जाओगी हमने तुम्हारे उपचार के लिए पड़े बड़े चिकित्तकों से संपर किया है सभी तुम्हारे इस रोग का अध्यान कर रहे हैं तेखे जिसना भी समय लग जाए लग जाए लेकिन हम संकूशी से मिले बिना यहां से नहीं जाएगी जोटी पाँची के लिए नास्ता तो लाओ जी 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 लाँते हैं नास्ता अभी लाओ गुटू भैंकर गर्म में आज तो नमस्कार बड़े मालिक नमस्कार आरे बापे अकेले आया है देवर जी गुटू हम अब वो संतोसिया को का अस्पताल में भरती करवाना ही पड़ा हमें कहा है ना डाक्टर साहब ने कहा है कि तीन चार देन आउर रखना पड़ेगा यहां आरे बापे कोन है कोन है जिसने हमारा ध्यान भंग करने का दूस्ता हास किया कि असुरों में संत अच्छे नहीं लगते क्यों आप संतों की तरह तपस्ता कर रहें हमारा ध्यान भंग करने वाली पोलोवी बले ही अम तुमारे काका है लेकिन अब तुम हमारे क्रोध से नहीं बच सकती हम यहां किसी संबंध के कारण नहीं आये है काकष हम यहां देवराज जिंद्र की पत्नी के रूप में आएं आपकी तपस्या का पहल हमें एक शन में दिय सकते पिर मोक्ष प्राप्ती के लिए आप सध्यों तक तपस्ता क्यों कर रहे हैं मोक्ष किसी की सहायता से नहीं वलकि सत कर्मों से प्रप्त होता है उसके लिए समय नहीं देखा जाता और हम अपनी तुपस्या किसी के कहने से नहीं छोड़ने वाले वैसे अचानक हमें मोक्ष दिलाने का विचार तुम्हारे मन में कैसे आ गया तो तुम यहां अपने स्वार्त की लिए आई हो समन रखो हम तुम्हारे को हिसाइता नहीं करेंगे जली जाओ यहां से काकाश्री हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगे कि अम अपने ही संबंधी को बिना मोख्ष दे यहां से चले जाएंगे प्रनाम काकाश्री तुम्हारी अवस्ता किसने की गुनासूर हम तुमसे ही बेट करने आएथे किन्तू गुनासूर गुनासूर हम जानते हैं सर दर से अलव होने की पश्चाद भी कुछ शणों तक तुम जीवित रह सकते हो शीगर अति शीगर हमारी सहायता करो गुनासूर यह किसी के जीवन और मित्यू का प्रश्ण है देखो कोई तो है जो नहीं चाहता है कि संतोशी का उपचार हो रंतु तुम तुम हम पे उपकार करो गुनासूर अति शीगर हमें बताओ गुनासूर के असुरी विशानू से उत्पन रोग बता हो में गुनासूर यह किसी के जीवन और मित्यू का प्रश्ण है गुनासूर शीगर बताओ तुम नहीं गंडों के बीच उपस्तिक सरूबर का यह उन्चीं खंडों के बीच उपस्तिक सरूबर का ज़ए गुनासूर संतोशी छोड़ो ये क्या कर रही हो बैठो एसी हालत में तुम्हें आराम करना चाहिए देखो तुम्हारे घाउ बढ़ते जा रहे हैं ये विशानुओं का प्रभाव बढ़ता जा रहा है यदि औशदी नहीं मिले तो ये तो संतोशी के पूरे शरीर को निश्प्रान कर देगा आप चिंता क्यों कर रहे हैं ये घाव जल्दी ठीक हो जाएंगे आप हमारे लाजबी तो कर दिये हैं और हमें आप पूरा परुस है जो स्वेम दुविधा में हैं वो तुम्हारी साहता कैसे करीगी? संतोशी माता की भग तुम अपी संतोशी मा पर विश्वास ना ही करो तो तुम्हारे लिए अच्छा है क्योंकि तुम्हारी संतोशी माता तो स्वेम जटलता में घिरी है संतोशी हम जानते हैं कि तुम बहुत कश्ट में हो हमें जल्दी इस रूप का उपाय निकालना होगा आशा है देवरिशी ने कोई ना कोई समाधान निकाल लिया होगा क्या हुआ संतोशी तुम कुछ परेशान लग रहे हैं हमें अमारी दादी और काका की याद आ रहे हैं हता नहीं वो किसा अलग में होगी दादी ने तो हमारे बारे में सोच सोच कर अपने तब्यती खराब कर ली होगी पर क्या करें इस बिमारे को लेकर किसे से मिलने भी तो नहीं जा सकते आपको पता है हम उने बिना वता ही मंदित में छोड़कर चले आते हैं उनको जगा कर मिले भी नहीं हम इस रोक से बितने तक्रीफ नहीं है उससे ज़्यादा तक्रीफ इस बार कि है कि हम उसे मिलने पाए पताने किस आलत में होगी हो हमारे भक्त किसी भी परिस्थिती में दूसरों की चिंता करना नहीं छोड़ते हैं ऐसे भक्त हमारे रिदे में विशेश ठान रखते हैं संतोशी को कुछ हो गया तो हम स्वयम को कभी शमा नहीं करेंगे देवी संतोशी आप चिंता ना करें देवरिशी इस रोग का कोई ना कोई अप्चार लेकर आते ही होंगे ना रायन ना रायन प्रणाम माते गुनासुर के साथ भेट हुई क्या उन्होंने संतोशी के रोग का उक्चार बताया आप शान्त क्यों हैं देवरिशी कुछ तो कहिए ना रायन ना रायन माते आज हम शुब समाचार नहीं लाए है हमारे वहां पौचने से पूर वही किसने गुनासुर का सर दढ़ से अलग कर दिया माते ओल तो है माते जिसकी दृष्टी हमारी योजना पे है और वो नहीं चाता कि संतोशी शीग्र अतिशीग्र स्वस्त हो जाए ना रायन ना रायन वो कौन है ये तो हम सब जानते हैं किन्तो बिना साक्षी के हम कुछ नहीं कर सकते देवी संतोशी गुनासुर तो अब हमारी सहायता नहीं कर पाया अब हमें कोई और उपचार कोचना होगा ना रायन ना रायन लक्षमी माते तनिक थैरिये एक उपाय है जो कदाचित हमारे काम आ सकता है अर्थात ना रायन ना रायन माते जब हम गुनासुर से बेट करने पोचे थे तो उसका सर धड़ से अलग हो चुगा था किन्तु थोड़े से प्राण शेष थे और अंतिम समय िसमें उसके मुख से कुछ स्वाण दिया की परांतु माती हम इसमौ समय नहीं पाया है देवर्षी में वो स्वार क्या था पूरा एपिसोड देखे जी फाइपर